तो गाइस अगर आप एक या दो महीने में नई बाइक परचेज करने का सोच रहे हो ना तो भाई थोड़ा सा रुक जाओ, क्योंकि यहाँ पर ना एक या दो महीने में बहुत ही बढ़िया बढ़िया बाइक्स इंडियन मार्केट में लॉन्च होने जा रही है। तो भाई साल 2024 में बाइक खरीदने वालों के लिए ये वाली वीडियो होने वाली है। और गाइस इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको जो जो बाइक बता रहा हूँ, उनके यहाँ पर लॉन्च डेट कंफर्म हो चुकी है। और भाई आज की वीडियो काफ़ी बढ़िया होने वाली है तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो पहले बात करते हैं हमारी लिस्ट की पहली बाइक के बारे में तो वो बाइक है हीरो मैविक 440 और गाइस अभी हाल ही में हीरो मोटोकॉर्प ने इस बाइक की लॉन्च डेट को कंफर्म कर दिया है। तो आने वाली 23 जनवरी को ये वाली बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च होने जा रही है। और ये बाइक दोस्तों उसी प्लेटफॉर्म पर बिल्ड हुई है जिस प्लेटफॉर्म पर हार्ले डेविडसन एक्स फोर में देखने को मिलती है। बट यहाँ पर दोस्तों ये bike Harley Davidson X four से काफ़ी डिफरेंट होने वाली है। तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी सारे कम फीचर में इस बाइक के अंदर देखने को मिलेंगे। लाइक यहाँ पर हीरो मैविक फोर में हमें फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे और बात करें कंसोल की तो यहाँ पर आपको सिंपल कंसोल इस बाइक में देखने को मिलेगा। और दोस्तों, इस करके जो इस बाइक का प्राइस है, वो भी यहाँ पर काफ़ी कम रखा गया है। तो इस बाइक का प्राइस दो लाख या दो लाख से भी कम का इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगा, वो भी एक्स प्राइस। और इस बाइक में भी दोस्तों वही सेम इंजन में देखने को मिलेगा जो यहाँ पर हार्ले डेविडसन एक्स फोर में आया है। तो गाइस बाइक की लुक यहाँ पर दोस्तों काफ़ी बढ़िया होने वाले और मैं तो आपको यही कहूँगा कि अगर आप नई बाइक परचेस करने का सोच रहे हो तो इस बाइक के लिए थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। तो बात की जाए हमारी लिस्ट की सेकंड बाइक के बारे में तो वो बाइक है हस्कवर्ना स्वाट पिलियन 401 और गाइज़ इस बाइक की लॉन्चिंग रखी गई है 21 जनवरी को और यहाँ पर इंडिया के अंदर मुंबई में ये वाली बाइक लॉन्च होने जा रही है। बाद में दोस्तों इंडिया में हर एक हस्कवर्ना के शोरूम में हमें ये वाली बाइक देखने को मिलेगी। इस बाइक के इंजन के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर 399 CC single cylinder four stroke liquid cooled engine में देखने को मिलेगा और ये जो इंजन है वो 45 बीएचपी के आसपास की पावर प्रोड्यूस करेगा और यहाँ पर 39 न्यूटन मीटर का हमें इस बाइक से मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये वाली बाइक आने वाली है। और बात करें इस बाइक की लुक्स के बारे में तो गाइस इस बाइक की लुक्स वैसी होने वाली है जैसे इंडियन मार्केट में स्वाट पिलियन 250 की लुक्स यहाँ पर होती है। बाकी आपको इस बाइक की लुक्स कैसे लगी प्लीज़ हमें comment करके शेयर कीजिएगा। और दोस्तों जो लोग घूमने का शौक रखते हैं तो भाई उनके लिए वाली बाइक काफ़ी बढ़िया होने वाली है। और बात करें बाइक के एक्स प्राइस के बारे में तो इस बाइक का इंडियन मार्केट में तीन लाख के आसपास का हमें एक्स प्राइस देखने को मिल सकता है। बात की जाए हमारी लिस्ट की थर्ड बाइक के बारे में तो वो बाइक है रॉयल इनफील्ड शूटगन 650 और दोस्तों, ये वाली बाइक को भी हाल ही में शोकेस किया गया था। तो इंडियन मार्केट में ये वाली बाइक बहुत ही जल्दी लॉन्च होने जा रही है। तो ये वाली बाइक दोस्तों इंडियन मार्केट में चार कलर में यहाँ पर अवेलेबल होने वाली है। और बात करें बाइक के प्राइस के बारे में तो इस बाइक का जो एक्सशोरूम प्राइस है, वो तीन लाख से लेकर साढ़े तीन लाख के बीच में हमें देखने को मिलेगा। और बात करें बाइक की लॉन्च डेट के बारे में तो ये वाली बाइक ना फरवरी या मार्च के स्टार्टिंग में इंडियन मार्केट में आ जाएगी। और इस बाइक की खास बात यह है कि भाई ये बाइक उन लोगों के लिए जो भाई सोलो ट्रैवल करना पसंद करते हैं। बाकी दोस्तों, इस बाइक में ना हमें सिर्फ़ सिंगल सीट देखने को मिलेगी और बाइक का वेट यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होने वाला है। और अगर बात की जाए इस बाइक के इंजन के बारे में तो इस बाइक में हमें देखने को मिलेगा 640 फोर्टी CC parallel twin cylinder four stroke liquid cooled engine और ये जो इंजन है वो प्रोड्यूस करेगा 47 पीएस की मैक्सिमम पावर और 52 न्यूटन मीटर का हमें इस बाइक में मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो गाइस इस बाइक का इंजन यहाँ पर काफ़ी पावरफुल होने वाला है और जो बाइक की लुक्स है वो तो गाइस काफ़ी प्यारी है। तो आपको इस बाइक का लुक्स कैसा लगा प्लीज़ हमें comment करके शेयर कीजिएगा। बात करें हमारे लिस्ट की फोर्थ बाइक के बारे में तो वो बाइक है 2024 की KTM Duke 125। तो यहाँ पर गाइस KTM Duke 390, KTM Duke 250 तो इंडियन मार्केट में लॉन्च हो चुकी है, बट यहाँ पर दोस्तों KTM Duke 125 अभी तक लॉन्च नहीं हुई है। तो गाइस मैं आपको बता दूँ कि इंडियन मार्केट में बहुत ही जल्दी KTM Duke 200 डिसकंटिन्यू होने वाली है, क्योंकि दोस्तों इस बाइक की जगह अब लेने वाली है KTM Duke 125। तो यहाँ पर दोस्तों दो नए कलर के साथ ये वाली बाइक लॉन्च होने जा रही है। और बात करें बाइक की लुक्स के बारे में तो यहाँ पर इस बाइक का लुक्स हमें हूबहू वैसा ही देखने को मिलेगा जैसा लुक KTM Duke 250 का है। और यहाँ पर गाइस वही सेम फीचर इस बाइक के अंदर भी हमें देखने को मिलेंगे। तो बात करें बाइक के इंजन के बारे में तो यहाँ पर गाइस हमें 124.9 CC single cylinder four stroke liquid cooled engine इस बाइक के अंदर देखने को मिलेगा। और ये जो इंजन है वो 14.9 पीएस के आसपास की पावर प्रोड्यूस करेगा। यहाँ पर दोस्तों 11.5 न्यूटन मीटर का आपको इस बाइक में मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर देखने को मिलेगा और सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये वाली बाइक आने वाली है। और दोस्तों इस बाइक में काफी सारे फीचर में देखने को मिलेंगे like quick shifter, digital console और दोस्तों बहुत ही बड़े बड़े फीचर इस बाइक के अंदर आने वाले हैं। और गाइस आप में से कौन कौन इस बाइक के लॉन्च होने का वेट बेसब्री से कर रहे हैं तो ये भी आप हमें प्लीज comment करके शेयर कीजिएगा। बाकी ये वाली बाइक फरवरी या मार्च के महीने के आसपास इंडियन मार्केट में लॉन्च होने जा रही है। तो दोस्तों अगर बात करें हमारे लिस्ट की फिफ्थ बाइक के बारे में तो वो बाइक है बजाज पल्सर 400। और दोस्तों अभी एक इंटरव्यू में बजाज ऑटो के सीईओ ने कंफर्म किया कि वो दोस्तों साल 2024 के फर्स्ट क्वार्टर में अपनी काफी सारी 400 सीसी की बाइक को लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें दोस्तों बजाज पल्सर NS 400 और बजाज पल्सर RS 400 भी शामिल है। और यहाँ पर इन बाइक में वही सेम इंजन आने वाला है जो इंजन यहाँ पर ट्रैम 400 में हमें देखने को मिला था। और यहाँ पर गाइस काफी पावरफुल इंजन हमें इन सभी बाइक्स में देखने को मिलेगा। और जो बाइक की लुक्स है वो गाइस यहाँ पर हमें NS 200 और पल्सर RS 200 जैसी देखने को मिलेंगी, बट यहाँ पर लुक्स हमें काफी बल्कि इस बार देखने को मिलेगी। बाकी दोस्तों मार्च के महीने में ये वाली बाइक लॉन्च होने वाली है और इन बाइक्स का जो प्राइस है वो दोस्तों 2.6 लाख के आसपास होने वाला है, वो भी एक्स शोरूम प्राइस। तो आप में से कौन कौन बजाज पल्सर 400 बाइक्स के लॉन्च होने का वेट कर रहे हैं तो ये आप हमें प्लीज comment करके शेयर कीजिएगा। बात की जाए हमारी लिस्ट की छठी बाइक के बारे में तो वो बाइक है हीरो एक्सट्रीम 125R। और दोस्तों इस बाइक को काफी समय से हीरो मोटोकॉर्प इंडिया में टेस्ट करा है और यहाँ पर ये एक नई 125 सीसी सेगमेंट की बाइक होने जा रही है। तो गाइस इस बाइक के लुक्स के बारे में अगर हम बात करें तो इस बाइक के लुक्स दोस्तों हूबहू हीरो एक्सट्रीम 160R से इंस्पायर्ड होने वाली है। और यहाँ पर दोस्तों हमें वही सेम फीचर इस बाइक में देखने को मिलेंगे जो यहाँ पर हीरो एक्सट्रीम 160R में अभी आ रहे हैं। बाइक के प्राइस के बारे में अगर हम बात करें तो इस बाइक का वन लाख टेन थाउजेंड के आसपास का एक्चुअल प्राइस होने वाला है और ये भी हो सकता है कि प्राइस इससे भी कम चला जाए। बाकी दोस्तों ये वाली बाइक मार्च के महीने में इंडियन मार्केट में लॉन्च होने जा रही है। तो गाइस आपको इस लिस्ट में से कौन सी बाइक बढ़िया लगी और आप किस बाइक के लॉन्च होने का इंडिया में वेट कर रहे हैं तो ये आप हमें प्लीज comment करके शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।